तो आज आपके साथ में ना दिपावली स्पेशल मिठाई शेयर करने जाने वैसे तो आप इसे जब चाहें तब बना सकते हैं इसका जो टेस्ट है ना हलवाई की अच्छी अच्छी मिठाई हैं आप भूल जाएंगे एकदब सॉफ्ट रस से भरी हुई आपने अभी तक मिठाई नहीं बनाई है ना तो ये वाली बना कर देखना आपकी तारीफ होगी तो यहां पर यह मैल्ट हो गई है और इसमें हम डालेंगे रोज एसेंस फ्लेवर के लिए आप चाहिए तो रोज वाटर डाल सकते हैं एलाइची पाउडर डाल सकते हैं या फिर केवड़ा भी डाल सकते हैं तो फिर टू-टू-3 ड्रॉफ्स सफिशेंट है होने देते हैं दे यहां पर यह तैयार हो गई है अब सिंप्लि कडा यह पैल ले लेना और आपको लेना है 200 g milk पाउडर और जिकता में मिल्क पाउडर लिया है और उतना अपको दूद लेना हैज़ू यहां पर अब आपको दो चमच लेना है घी यह प्रोसेस का क्या फाइदा होता है वो आगे आपको बता चलेगा हमने इसको इसलिए डारेक्ट कड़ाई में डाल दिया है अब आपको इन चीजों का अच्छे से पहले मिक्स करना है इसमें बिल्कुल मिन नम्स नहीं होना चाह है कि आप इस्पून या फोक से भी इसको मिक्स कर सकते हैं अब भी आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं इस तरीके से है यह अब इससे आपको गैस पर रखना है और बस इसे चलाते रहना है बीच बीच में लेकिन जो फ्लेम है ना उससे आप लो रखना क्योंकि जैसे यह पकना शुरू होती है ना यह बहुत जल्दी जल्दी पकना शुरू हो जाता है और जैसे जैसे यह होदा जाएगा ना यह थेक होदा जाएगा यह देखिए पहले से और थेक हो गया है यह तैयार हो गया है कैसे पता चलेगा यह इस तरीके से इखटा होने लगेगा तो और इसे बनने में जादा समय नहीं लगता है तो यहां पर यह इस तरीके से खटा होने लगा है गैस को बन कर देना और इसे आप इस तरीके से एक बरतर में निकाल लेना थोड़ा सा फैलने हुए बरतर में निकालना और इस तरीके से कर देना और थोड़ा सा आप इसको ठंड पाउडर हमने लिया है ध्यानक ना बेकिंग सोडा नहीं लेना है बेकिंग पाउडर लेना है अब इसमें हम add करेंगे मैडा यहां पर आप ना जरुवत के हिसाब से मैडा लेना तो मैंने अभी तीन चमश भर के मैदा लिया है और आपको ना इसे हाथ से ही अच्छे से mix करना है तभी अच्छे से mix हो पाएगा तो बस यहाँ पर आपको इसे डोकी तरह दिया खरना है और जरूरत रहती है तो आप इसमें और मैदा एड़ कर सकते हैं तो यहाँ पर अभी थोड़ा सा गीला है तो मैं इसमें और मैदा एड़ करूँगी माल लीजिए गलती से आप से इसमें जादा मैदा पड़ गया और यह थोड़ा सा ड्राय हो गया तब आप क्या करेंगे इसमें हलका सा गुन-गुने दूट की चीटे लगाना और अच्छे से इसको नीट कर लेना और माल जी थोड़ा से गीला रह जाता है नहीं आप इसको हैंडल कर पा रहे हैं तो फिर सूखा मैदा डालेना बस फिर इसको अच्छे से नीट कर लेना यह हो गया है कैसे पता चलेगा देखे आप न इस तरीके से बॉल बना कर देखना इसमें बिल्कुल भी क्रेक्स नहीं होने चाहिए तो बस यह हो गया है नीट अच्छे से किया है अब आपको क्या करना है में गाम आपको इस तरीके से और भी अच्छे से इसको नीट करना है यह इस तरीके से तो यह आप 3-4 मिनिट के लिए कर ले न तो यह जो डो है ना बहुत अच्छे से बन का तयार होगा और यह प्रोसेस ना यह दी यह डो ठंडा हो गया तब आप में किया तो इसमें लंप्स बन जाएंगे तो लास्ट रिजर्ट भी अच्छा नहीं है तो बस यहाँ पर यह देखिए पिल्कुल भी क्रेक्स नहीं है अच्छे से बन का तयार हो गया है अब आपको इस पर कुछ भी आप ले ले लेना उस पर घी लगा के हलका सा और बस आपको इससे हलके हाथ से बेलना है जैसे बर्फी बनाते है न बट उससे थोड़ा सा पतला रखना है मतलब जादा भी नहीं आप देख सकते हैं उसकी थिकनेस कितना आपको इससे रखना है क्योंकि यह जो हम इसको फ्राइ करेंगे तो यह फूलता भी है साइज से डबल हो जाता है तो बस इस तरीके से रखना और जादा पतला भी मत बनाना वरना यह तूट भी जाए हूँकि बहुत सॉफ्ट भी बनता है और बस इसे आपको जैसे बर्फी की पीसिस कट करते हैं स्कुर्ण शेप में वैसे ही सिंपली उतना ही थिक आपको इसे कट कर लेंगे कम से कम 1.5 इंचिस थिक रखना और यह जो इसके एजिस है उसे कट कर देना यह ताकि जो शेप है वो अच्छे से निकला है बाकि जो इजिस निकलते हैं उसे भी आप बना सकते हैं अराम से और बस इसे इस तरीके से आप कट कर लेना तो यहाँ पर न यह इस तरीके से इसकी पीसिस तयार हो जाएंगे तो इतना ठीक आपको इससे रखना है इस तरीके से इसको set कर लेना ओयल में आपको इससे fry कर लेना है temperature कैसा होना चीए एक बार ओयल थोड़ा गरम हो जाए normal उसके बार में फ्लेम को आप बिल्कुल लो कर देना और इसे एक ही कड़ कड़े में डाले ना जितना एक बार में आ जाए और अभी जितना साइस में दिख रहे हैं न यह जैसे इसी सिकतर जाएगा न यह अपने आप फूल जाता है पर ध्यान रखना ओल का टेंपरिचर लो ह होना चाहिए दिखे अपने आप यह उपर फ्लोट करने लगाना तो यह यहां पर जितने भी बनकर तैयार हुए थे मैंने सभी डाल दिये थे और बस थीमी गैस पर इसको होने देना आप ना इसको तब तक नहीं पलटना जब तक कि यह एक साइट से थोड़ा सा सिक नहीं दूसरी साइट से भी आप इसको ऐसे ही सिकने देना और इसका कलर अच्छा गोल्डन ब्राउन आना चाहिए तो बस आप इससे बीच बीच में पलटकर दोनों ही साइट से अच्छे से सिक लेना जब भी सिक जाता है तो फिर तो आप इसको आराम से पलटती है कोई दिकर न और आप ना इसे हलका सा सरीकी से कर देना ताकि थोड़ा सा जो ऑईल रहता है ना वो निकल जाएगा और साइस सब देखी सकते हैं यह थोड़ा से बड़े भी हो गए है और जितना हमने इसको कट किया था उससे यह काफी फूल कर तयार हुआ है अब यह जो चाशनी है ना इस और यह तो गरम है ही इससे आपको इसमें डाल देना है आप चाहे है तो डारेक्ट फ्राइग करके आप इस चाशनी में इसको डाल देना जिहां दख न यह जो पीसिस हमने बनाए है यह गरम होने चाहिए और चाशनी तोड़ा सा गुन-गुनी होनी चाहिए और बस यह आप प्लेट में लगा लेना किसी भी बटन में इसने चाशनी को बहुत अच्छे से एब्सॉब कर लिया है बाकि जो चाशनी है थोड़ा सा इस तरीके से इसके उपर डाल देते हैं और फिर आप इसको थोड़ा सा गार्निश कर लेना थोड़ा सा बादाम लेना और उसे लंबाई में कट कर लेना और वो थोड़ा थोड़ा इसके उपर डाल देना और इसी के साथ में एकाम करना पिस्ता लेना पिस्ता को करश कर लेना और वो इसके उपर इस तरीके से कर सकते हैं तो यहां पर यह तयार हो गई हमारे एकदम नहीं मिठाए आपने यूट्यूब पर शायद से नहीं देखी होगी पर ट्राइजूर करना एकदम सुपर सॉफ्ट और अंदर तक रस से भरी हुई और इसका जो टेस्ट है ना आप एक बार बना लेंगे ना तो किसी फेस्टिवर्ट पर इसको जरूर बनाएंगे तो मैं आपको इससे कट करके दिखा देती हूं तो यह दिखे यह अंदर तक अच्छे से सिखा है और रस दिखने से पता चल रहा है थे कि अंदर तक इसने अच्छे से रस को एब्सॉब किया है आप इससे अपने घर पर को सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू